हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में रेलवे में वर्तमान में चल रही तीन भर्ती ntpc group d एवं मिनिस्ट्रियल एवं आइसोलेटेड कैटेगरी तीनों भर्ती के बारे में बात करने वाले हैं, क्योंकि ntpc group d एवं मिनिस्ट्रियल एवं आइसोलेटेड कैटेगरी तीनों भर्ती से जुड़ी महत्वपूर्ण अपडेट आई है। और आप सभी को पता है कि कुछ दिन पहले न्यूज़पेपर में दिया गया था कि सभी आरआरबी और आरआरसी बंद किए जाएंगे, तो सभी स्टूडेंट के मन में डाउट था कि ntpc group d एवं मिनिस्ट्रियल एवं आइसोलेटेड कैटेगरी भर्ती का क्या होगा, ये भर्ती अब कौन कंप्लीट कराएगा। तो आज के इस वीडियो में आप लोगों के सारे डाउट क्लियर करने वाले हैं कि आरआरबी और आरआरसी कब बंद किए जाएंगे, आरआरबी और आरआरसी बंद किए जाने पर रेलवे में भर्ती कौन कराएगा, साथ ही आपके ntpc group d एवं मिनिस्ट्रियल एवं आइसोलेटेड कैटेगरी इन तीनों भर्ती कब तक कंप्लीट करा ली जाएगी, सारी बातें इस वीडियो में जानने वाले हैं, इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा अवश्य देखिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से कुछ कहना चाहते हैं कि वीडियो को पूरा देखें तभी आप लोगों को सारी बातें समझ में आएगा, इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा अवश्य देखिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप सभी देख सकते हैं कि आज के न्यूज़पेपर यानी कि मंगलवार 28 सितंबर के न्यूज़पेपर में दिया गया है कि रेलवे भर्ती बोर्ड व आरआरसी बंद किए जाएंगे, केंद्र सरकार ने किया फैसला, बकाया भर्तियां पूरी करने की तैयारी। तो देखिए आगे आने वाले दिनों में क्या-क्या होने वाला है और आपके रेलवे में जो वर्तमान में तीन भर्ती चल रही है ये भर्ती कब तक कंप्लीट करा ली जाएगी। तो यहाँ कहा गया है कि देश के सभी रेलवे भर्ती बोर्ड व रेलवे भर्ती सेल बंद किए जाएंगे। इस प्रस्ताव को सरकार की हरी झंडी मिल गई है। इनको बंद करने से पहले बकाया सभी भर्तियों को पूरा करने की तैयारी की जा रही है। भर-, भारतीय रेलवे में रिक्त पदों को भरने का काम रेलवे भर्ती बोर्ड और रेलवे रिक्रूटमेंट सेल करते हैं। देश में 21 रेलवे भर्ती बोर्ड व 16 जोनल रेलवे रिक्रूटमेंट सेल हैं। रेलवे भर्ती board non technical popular category, paramedical, ministerial staff और आइसोलेटेड कैटेगरी के पदों पर भर्ती कराता है। वहीं आरआरसी केवल संभावित जोन के लिए group d की भर्ती का काम करता है। तो आपके रेलवे में वर्तमान में जो भी भर्ती चल रही है ntpc group d एवं मिनिस्ट्रियल एवं आइसोलेटेड कैटेगरी, इन सभी भर्ती को पूरा करने के बाद ही आपके आरआरबी और आरआरसी बंद किए जाएंगे। और देखिए इसमें आगे क्या कहा जा रहा है, सारा काम प्राइवेट फार्मों से। रेलवे की भर्ती प्रक्रिया की गोपनीयता बनाए रखने के लिए अलग से भर्ती बोर्ड का गठन किया गया था, परंतु भर्ती बोर्ड का लगभग सारा काम प्राइवेट फार्मों से कराया जा रहा है। केवल भर्ती परीक्षा का विज्ञापन रेलवे भर्ती बोर्ड की ओर से जारी किया जाता है। इसके बाद आवेदनों की जांच, परीक्षा की तैयारी, टाइम टेबल, प्रवेश पत्र, परीक्षा आयोजित करना, ऑब्जेक्शन ट्रैकर, उत्तर कुंजी जारी करना, परिणाम तैयार करने तक का काम संबंधित एजेंसी की ओर से किया जाता है।
बोर्ड केवल दस्तावेजों की जांच और इंटरव्यू के बाद पैनल जारी करने का काम करता है, इसलिए माना जा रहा है कि इसके लिए अलग एजेंसी से काम करा बड़ी रकम खर्च करने की आवश्यकता नहीं है। यह काम रेलवे के अधिकारी भी कर सकते हैं। तो यहाँ कहा जा रहा है कि रेलवे बोर्ड सिर्फ नोटिफिकेशन जारी करती है और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाती है। इसके बीच जितने भी कार्य हैं, जैसे कि आवेदनों की जांच, परीक्षा की तैयारी, टाइम टेबल, प्रवेश पत्र, परीक्षा आयोजित करना, ऑब्जेक्शन ट्रैकर, उत्तर कुंजी, परिणाम जारी करना, ये सभी कार्य प्राइवेट एजेंसी के द्वारा कराया जाता है। तो अब रेलवे में जितनी भी भर्ती आएगी उससे जुड़ा सारा काम अब रेलवे के अधिकारियों के द्वारा कराया जाएगा और प्राइवेट कंपनी के द्वारा अब रेलवे के एग्जाम नहीं लिए जाएंगे। यानी कि अब रेलवे के एग्जाम टीसीएस या एनएससीआईटी के द्वारा नहीं लिए जाएंगे, अब रेलवे के एग्जाम एनटीए के माध्यम से कराया जाएगा। देश भर में अब सभी पदों की परीक्षा नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के माध्यम से कराई जाएगी। इसलिए सरकार का मानना है कि रेलवे भर्ती बोर्ड और रेलवे भर्ती सेल को बनाए रखने का कोई औचित्य नहीं है। इस प्रस्ताव को सरकार की स्वीकृति मिल चुकी है। रेल अधिकारियों के अनुसार रेलवे बोर्ड को बंद करने से पहले उन परीक्षाओं को आयोजित करने की तैयारी है जिनकी अधिसूचना जारी की जा चुकी है अथवा भर्ती अंतिम चरण में है। बोर्ड और सेल में सारा स्टाफ रेलवे का है, उन्हें वापस मूल विभागों में भेज दिया जाएगा। तो रेलवे बोर्ड बंद किए जाने से पहले आपके जितनी भी भर्ती अभी चल रही है उसका एग्जाम पूरी भर्ती कंप्लीट करा ली जाएगी, उसके बाद ही आपके रेलवे भर्ती बोर्ड को बंद किया जाएगा। यानी कि आपके ntpc group d एवं मिनिस्ट्रियल एवं आइसोलेटेड कैटेगरी ये तीनों भर्ती जल्द ही कंप्लीट करा ली जाएगी। आपके 2022 तक ये तीनों भर्ती कंप्लीट करा ली जाएगी। तो आरआरबी और आरसी बंद किए जाने के कारण आपके ntpc एवं group d की भर्ती प्रक्रिया में तेजी देखने को मिलेगी। तो आपके रेलवे बोर्ड के बंद हो जाने के कारण आपके ntpc एवं group d भर्ती प्रक्रिया में तेजी देखने को मिलेगी। तो देखिए ntpc एवं group d की आगे की प्रक्रिया कब से ली जाती है एवं ntpc एवं group d भर्ती कब तक कंप्लीट करा ली जाती है। तो संभावना है कि 2022 तक इसके अनुसार आपके ntpc एवं group d भर्ती प्रक्रिया कंप्लीट करा ली जाएगी। तो देखिए आगे क्या होता है। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, तो वीडियो को लाइक और शेयर करते। तो आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।